दोस्तों नमस्ते, आप सभी का the young kisan channel पर एक बार फिर से स्वागत है। भाई अगर जीरा के भाव की बात करें तो देखिए एक ओवरऑल अगर साप्ताहिक समीक्षा की हम बात करें तो जीरा के जो भाव है उसमें फ़िलहाल जो है बड़ी गिरावट का रुख हम सभी ने देखा और पिछले कई दिनों से जीरा में जो है गिरावट का दौर जो है बना हुआ है। अब सभी के मन में सवाल है कि भाई आने वाले दिनों में जीरा के भाव में किस तरह का रुख जो है देखने को मिल सकता है, कि क्या इसमें तेज़ी आएगी और तेज़ी आएगी तो कितनी आएगी और कब तक आएगी, और अगर ये संभावना है कि भाई गिरावट आएगी तो कितनी गिरावट आएगी और कब तक ये गिरावट जो है जारी रहेगी, ये सब सवाल जो है मन में है। तो इन सभी सवालों के जवाब जो है इस वीडियो में हम जो है देने की कोशिश करेंगे। साथ ही आपको एक छोटी सी समीक्षा भी जो है जीरा के भाव पर देने की कोशिश करेंगे कि भाई आने वाले दिनों में जीरे का जो भाव है वो क्यों, इसमें अगर गिरावट है तो क्यों रह सकती है, तेज़ी आएगी तो क्यों आएगी और किस तरह का जो है उसमें रुख देखने को मिल सकता है। फिलहाल जीरे का जो भाव है उसमें देखिए बड़ी गिरावट का रुख जो है हम सभी को पिछले कई दिनों से देखने को मिल रहा है। और ख़ास बात यह है कि उत्पादक मंडियों में जो जीरे की जो आवक है वो उस उम्मीद के मुताबिक नहीं हो रही जिसके उम्मीद के मुताबिक जो होनी चाहिए थी। यानी कि जो अभी देखिए जीरे का उत्पादन फ़िलहाल जो है ज़्यादा होने की संभावना है और बुआई भी जो है पिछले साल जो है ज़्यादा हुई थी, ऐसे में आवक जो है अभी ज़्यादा बननी चाहिए क्योंकि इस समय जो है मार्च अप्रैल का जो महीना होता है वो आवक की प्रेशर का होता है। हालांकि जीरे में जब कटाई शुरू हुई तो इसका आवक जो है प्रेशर काफ़ी बनी और पचास हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार बोरी तक जो है प्रतिदिन माल मंडियों में आया, प्रतिदिन जो माल है वो मंडियों में आया। लेकिन फ़िलहाल पिछले कुछ दिनों से जो रोज़ाना की जो आवक है वो उम्मीद के मुताबिक नहीं हो रही, क्योंकि अधिक उत्पादन की वजह से बाज़ार में जो है हाल फिलहाल में जो जीरा के भाव है उसमें तेज़ी की संभावना नहीं होने की वजह से हाजिर बाज़ार में जो है जीरे के जो लिवाल है वो कम रहे और इसी वजह से हाजिर बाज़ार के साथ में वायदा कारोबार में भी जीरा का भाव मंदा देखने को मिला। ये हम सभी को पता है कि भाई, और कई जानकार पिछले कई दिन से बता भी रहे हैं कि जीरे की जो उत्पादन है वो पिछले कई दिनों से ज़्यादा होने की संभावना के बीच जीरे के भाव में गिरावट का दौर बना हुआ है, जो अभी बना रहने की संभावना फिलहाल कई जानकार जता रहे हैं। बाज़ार के सूत्रों की माने तो फिलहाल जो है किसानों ने क्या किया कि भाई जो आवक काफ़ी बढ़ गई थी उसके बाद भाव गिर गए, तो किसानों ने जो है बिकवाली से हाथ रोक लिए और यानी कि मंडी में जो आपूर्ति है वो फ़िलहाल पूरे साल जो है बने रहने की संभावना जताई जा रही है। यानी बाज़ार में गिरावट आने की वजह से आवक जो है कम हो गई और इस वजह से जो जीरा है उसमें पूरे साल भर जो है आमद देखने को मिलती रहेगी। और होगा क्या कि जब जब भाव सुधरेंगे तो मंडी में जीरा की आवक बढ़ेगी और फिलहाल जो है बाज़ार अभी दो से पाँच रुपये तक मंदा तेज़ी जो है ऊपर नीचे उसमें चलती रहेगी। अब मंदा जो तेज़ी का जो अनुमान है वो भैया आने वाले दिनों में तुर्की और सीरिया की फसल आने के बाद जो है उसमें एक बार फिर से जो है कयास लगाए जाएँगे, आसार जताए जाएँगे, क्योंकि इन दोनों देशों की जो जीरे की जो आवक है वो जून जुलाई में देखने को मिलेगी और हमारे यहाँ से जो है आवक फ़िलहाल काफ़ी बड़ी देखने को मिल रही थी और इसमें जो है कमी देखने को मिल रही है फ़िलहाल। तो ज़्यादा पैदावार की वजह से मार्च के दौरान देखिए गुजरात की मंडियों में जैसे मैंने आपको बताया कि पचहत्तर से एक लाख बोरी के आसपास की जो है अराइवल देखने को मिली थी। वर्तमान में ये अराइवल जो है चालीस से पचास हज़ार बोरी और किसी किसी दिन तो जो है पच्चीस हज़ार बोरी तक सिमट गई। राजस्थान की मंडियों में भी जो है यही हाल है और राजस्थान की जो मेड़ता और नागौर मंडी को देखें तो यहाँ पर जो है जीरे की रोज़ाना आवक जो है आठ से दस हज़ार बोरी की रोज़ाना हो रही थी, लेकिन भाव गिरने की वजह से आवक पर जो है ब्रेक लग गया और भाव गिरने की वजह से आवक घटकर जो है दो हज़ार पाँच सौ से तीन हज़ार बोरी की देखने को मिल रही है। फ़िलहाल सबके मन में सवाल है कि भाई उत्पादन तो ज़्यादा है और रिकॉर्ड बिजाई जो है बुआई हुई थी पिछले साल, तो इस साल कई किसान भाई कह रहे हैं कि भाई अभी थोड़ा वो रुक के बेचेंगे। और जानकार बता रहे हैं कि क्वालिटी और उत्पादन जो दोनों है पिछले साल के मुकाबले थोड़ा बेहतर होने की खबरें हैं। तो ऐसे में पिछले साल जो है देश में जीरे का उत्पादन अगर देखें तो पचपन से साठ लाख बोरी का था और इस बार जो है एक करोड़ से ज़्यादा बोरी होने का अनुमान जो है कई जानकार जता रहे हैं। हालाँकि गुजरात में तो फसल ठीक ठाक बताई जा रही है, लेकिन राजस्थान में जो है फसल थोड़ी कमज़ोर बताई जा रही है। आंकड़े जब सामने आएँगे तब थोड़ा सा अंदाज़ा इसमें सामने निकल कर आ पाएगा। चालू हफ्ते में जो है वायदा बाज़ार में मंदे के साथ जो है देखने को मिले बाज़ार और इसमें जो है पाँच सौ से चार सौ रुपये की जो है गिरावट देखने को मिली। फ़िलहाल बाज़ार में जो है मंदा बने रहने की धारणा के बीच हाजिर बाज़ार में आवक कम होने के बावजूद उठाव जो है जीरे में सीमित रहा, जिस वजह से भाव में मंदा रहा। प्रमुख गुजरात की मंडियों में जीरे के भाव जो है पाँच से दस रुपये प्रति किलो मंदे के साथ देखने को मिल रहे हैं और राजस्थान की मंडियों में यही हाल है, वहाँ चार से आठ रुपये के बीच की जो मंदी है वो फ़िलहाल जीरे में देखने को मिल रही है। उत्पादक केंद्रों मंदे के समाचार की वजह से खपत केंद्रों पर भी जीरे के जो भाव हैं वो मंदे रहे और गिरते भाव पर जो है व्यापार भी थोड़ा कम देखने को मिला। हालांकि पिछले दिनों कुछ व्यापार जो है निर्यात भाव में जो है ठीक ठाक कमजोरी जब आई तो निर्यात में जो है इजाफा देखने को मिला। बाजार के सूत्रों की माने तो जीरे के मौजूदा भाव में अब ज़्यादा मंदी की संभावना दिखाई नहीं दे रही। हालांकि कई जानकार कह रहे हैं कि भाई अगर अराइवल बढ़ी तो फिर भाव में थोड़ा सा और मंदा देखने को मिल सकता है, पाँच से सात रुपये का मंदा और देखने को मिल सकता है, क्योंकि ज़्यादा पैदावार का बाज़ार में जो है मंदा फिलहाल तो कई जानकार बता रहे हैं कि आ चुका है और आवक अब आने वाले दिनों में और घटेगी धीरे धीरे, तो फिर जो है भाव में थोड़ा सुधार देखने को मिलेगा। मंडियों में जो भाव है जीरे के 200 से 250 रुपये प्रति किलो जो है देखने को मिल रहे हैं, जो पिछले साल जो है यही भाव जो है 620 से 630 रुपये प्रति किलो तक बन गए थे। कारोबारी बता रहे हैं कि भाई अभी जीरे के भाव सीमित दायरे में बने रहने की उम्मीद है और अप्रैल मई के दौरान तीन से पाँच रुपये और कई जगह जो है क्वालिटी के मुताबिक जो है सात रुपये ऊपर नीचे का जो भाव है उसकी चाल जो है चलती रहेगी। अधिक पैदावार की वजह से जीरे की जो आमद है, जो आवक है, वो पूरे साल जो है बनी रहेगी। भाव कम होने की वजह से अगर निर्यात पर एक नज़र डालें तो निर्यात जो है पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा रहने के आसार हैं। आपको बताएं भैया कि पिछले साल जो है रिकॉर्ड तेज़ी आने की वजह से निर्यात काफ़ी प्रभावित हुआ और आयातकों को आयात का सहारा लेना पड़ा ताकि बढ़े दाम पर अंकुश लगाया जा सके। मसाला बोर्ड ने जो आंकड़े जारी किए हैं उसके मुताबिक जो है अप्रैल दिसंबर 2023 के दौरान जीरे का निर्यात एक लाख छः हज़ार नौ सौ पाँच टन का देखने को मिला, जबकि अप्रैल दिसंबर 2022 में निर्यात जो है एक लाख छियालीस हज़ार नवासी टन का था। और भाव घटने की वजह से जनवरी 2024 के दौरान जीरे का निर्यात चौदह हज़ार चौरासी टन का हुआ, जबकि जनवरी 2023 में जीरे का जो निर्यात है वो नौ हज़ार तीन सौ पच्चीस टन का देखने को मिला था। फिलहाल देखिए जीरे पर जानकारों के मुताबिक आने वाले दिनों में और दबाव भी देखने की संभावना जो है दिखाई दे रही है। रोजाना भाव की जानकारी के लिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप की सेवा से भी आप जुड़ सकते हैं दोस्तों। हालांकि सेवा के लिए मामूली शुल्क चुकाना पड़ सकता है। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आ रही भैया तो तुरंत बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि सबसे पहले सटीक जानकारी पाकर अपनी रणनीति बना सके दोस्तों। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान, नमस्ते।